दोस्तों बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का अपने इस यूट्यूब चैनल Mobile Par school में। दोस्तों मैं आज आप सभी के लिए लेकर आया हूं जो भी स्टूडेंट क्लास 11th में हैं उनकी गणित से यहाँ पर प्रश्नावली 1.3। जी हाँ दोस्तों, प्रश्नावली 1.3 का प्रश्न संख्या 6 जो कि एनसीईआरटी से आज आपको बताऊंगा प्रश्न संख्या 6 और 7। मैंने बाकी सारे प्रश्न जो भी हैं प्रश्नावली 1.2, 1.1 और इसमें के भी जितने प्रश्न है सारी चीजों की वीडियोस बना दी है, उसको अभी तक आपने नहीं देखा तो उसको भी जाकर देख लीजिए, उसको भी अच्छे से वॉच करिए। तो फ्रेंड्स आज हम देखने वाले हैं प्रश्न संख्या 6। अब ये 6 आप कैसे पढ़ेंगे इसको मैं आपको बहुत ही आसानी तरीके से बताने वाला हूं। अगर आपको ना समझ में आया तो आप वीडियो को डिसलाइक कर दीजिएगा, बट मैं उम्मीद करता हूं कि आपको ये समझ में ही आएगा। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर प्रश्न संख्या 6 है, निम्नलिखित को अंतराल रूप में लिखिए। अब देखिए अंतराल रूप होता क्या है पहले आप ये जानिए, उसके बाद ही तो आप इसको लिख पाएंगे, पहले आप तो लिख नहीं पाएंगे। तो देखिए ये जो है निम्नलिखित ये सारे जो चीजें हैं इसको आपको अंतराल रूप में लिखना है। तो फ्रेंड्स हम यही अभी देखेंगे। तो देखिए यहाँ पर आपको बताते हैं अंतराल रूप होता क्या है। जैसे देखिए अगर यहाँ पर स्मॉलर देन या फिर ग्रेटर देन, मतलब देखिए ये ये अगर साइन रहे, इसको आप साइन याद कर लीजिए, स्मॉलर देन या फिर ग्रेटर देन, अगर इस तरह का साइन रहे ये रहे तो आपको अभी सिर्फ आप इतना जानिए, आपको ये वाला लगाना है ब्रेकट, ये वाला ब्रेकट लगाना है अगर ऐसा साइन रहे। और देखिए फ्रेंड्स अगर ये वाला साइन रहे, ये जो होता है इस मतलब ग्रेटर देन और इज इक्वल टू रहे, अगर ये वाला साइन रहे तो आपको क्या लगाना है, ये बड़ा वाला लगाना है। बस आप सिर्फ इतना ही याद करिए। देखिए अगर स्मॉलर देन या फिर ग्रेटर देन है तो ये साइन, अगर ऐसे रहे तो ये साइन। अब देखिए इसी तरीके से हम पूरा आपको बताते हैं सारी सवालें कैसे हल होंगी प्रश्न संख्या 6 की। उसके बाद अभी 7 भी बताएंगे आपको। देखिए पहले तो है यहाँ पर मझिलका ब्रैकेट है यक्स कॉलन यक्स, ये बिलोंग का चिन्ह है, आपको पता होगा, मैंने आपको बताया था बिलोंग्स आर कॉमा है, फिर माइनस फोर, फिर देखिए ये वाला चिन्ह है, तो अब क्या लगाएंगे। अब देखिए ये वाला चिन्ह है ना, तो आप क्या लगाएंगे, देखिए ऐसा जब भी चिन्ह है तो आप इसको लगा दीजिए माइनस चार, तो ऐसे ही लिखेंगे। मैंने अभी आपको बताया कि अगर ऐसे चिन्ह रहेगा तो आपको एक ब्रेकट लगाना है, इस तरह का आप ब्रेकट लगाइए। उसके बाद क्या है फ्रेंड्स, यहाँ पर हम एक कॉमा कर देंगे, कॉमा किए। उसके बाद देखिए ग्रेटर देन और इज इक्वल टू है 6 है, यहाँ मतलब 6 है। 6 के लिए मतलब 6 नहीं आपको देखना है, आपको देखना है यहाँ पर चिन्ह कौन सा है। यहाँ पर ये वाला चिन्ह है ग्रेटर देन और स्मॉलर देन, तो यहाँ पर ये ब्रेकट लगाएंगे। देखिए आप 6 उतार लीजिए, उसके बाद यहाँ पर ऐसे ब्रेकट कर दीजिए, आपका हो गया पहली सवाल हल। सिर्फ इतना ही करना था, इसी को कहते हैं अंतराल रूप। आइए सेकंड आपको बताते हैं बहुत ही एकदम आसान तरीके से। तो देखिए आप कैसे करेंगे, सबसे पहले जो आगे की संख्या रहेगी उसको आप उतार लेंगे माइनस बारह। उसके बाद देखिए यहाँ पर भी वही साइन है, क्या है, पहला वाला चिन्ह है जिसमें अभी छोटा ब्रैकेट लगेगा। देखिए इसमें ये वाला चिन्ह है, तो इसके लिए हमने क्या बताया, इसके लिए आपका लगेगा छोटा ब्रैकेट। तो आइए हम निकाल लगाते हैं यहाँ पर छोटा ब्रैकेट। देखिए हम आपको आराम से इसलिए बता रहे हैं ताकि आप इसको कभी भी ना भूलें, आप बहुत ही बेहतरीन तरीके से समझ पाएं। इसके बाद हमें यहाँ पर कॉमा लगा देना है, हमने लगा दिया कॉमा। उसके बाद भी देखिए फिर यही चिन्ह है, इसमें तो ये देखिए ये चिन्ह था, लेकिन इसमें क्या है, इसमें फिर यही चिन्ह है, तो इसको हम लिखेंगे माइनस दस, फिर यही लगा देंगे ब्रैकेट में ही, दोनों ही ऐसे रहेगा। उसके बाद फ्रेंड्स देखिए थर्ड देखते हैं। थर्ड है देखिए x colon x belongs R, इतना तो रहेगा ही, इतना सभी में कॉमन है, देखिए सभी में कॉमन है। फिर उसके बाद कॉमा है जीरो, यहाँ पर देखिए जीरो है, फिर यहाँ पर जीरो लेस देन है, फिर यहाँ पर देखिए ग्रेटर मतलब इज इक्वल टू दोनों है, तो यहाँ पर आप पहले जीरो उतारेंगे। इसके लिए मैंने अभी आपको बताया था आप इसको बड़ा ब्रैकेट लगाएंगे। उसके बाद फ्रेंड्स देखिए अभी आपने कॉमा थोड़ी ना लगाया है, तो आप कॉमा भी आपको लगाना पड़ेगा, कॉमा आपने लगा दिया। अब उसके बाद आपको करना क्या है, आप उसके बाद करेंगे यहाँ पर देखिए सात है, सात यहाँ पर सिर्फ यही चिन्ह है, तो यहाँ पर हम सात पहले उतारेंगे, उसके बाद हम एक ब्रेकर कर देंगे। फ्रेंड्स अगर फ्रेंड्स आपको कोई भी क्वेश्चन हो तो आप मुझे इंस्टाग्राम पर डायरेक्टली मैसेज कर सकते हैं, आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। उसके बाद आप फोर्थ देखते हैं। फोर्थ क्या है, यक्स कॉलन एक्स। ये देखिए फ्रेंड्स जो दो बूंदी है इसको हम कॉलन बोलते हैं, ये मझिलका ब्रैकेट यक्स कॉलन यक्स, और ये देखिए जो ई की तरह बना है इसे हम बोलते हैं यक्स कॉलन एक्स बिलोंग्स, क्या बिलोंग्स आर. फिर यहाँ पर कॉमा लगाए हैं, थ्री लेस देन है, फिर ग्रेटर देन यक्स है, फिर लेस देन है, फिर ग्रेटर देन चार है। हो गया क्लियर आपका। उसके बाद मैं इसका ब्रैकेट, इसके बाद देखिए यहाँ पर लेस देन ग्रेटर देन दोनों में है, इसके लिए हमें क्या लगाना है, आप ऊपर याद रखे रहिए, हमें बड़ा ब्रैकेट लगाना है। तो हम देखिए कैसे लगाएंगे बड़ा ब्रैकेट। सबसे पहले तो हम तीन उतारेंगे, उसके बाद क्या है बड़ा ब्रैकेट, फिर कॉमा, फिर चार उतारेंगे, चार में भी बड़ा ब्रैकेट रहेगा। फ्रेंड्स देखिए आपके यहाँ पर चार सवाल हल हो गई। अब हम देखेंगे यहाँ पर देखिए हमने प्रश्न संख्या छह देख लिया, अब देखते हैं प्रश्न संख्या सात। अब देखिए फ्रेंड्स प्रश्न संख्या सात क्या है, ये देखिए निम्नलिखित अंतरालों को समुच्चय निर्माण के रूप में लिखिए। अभी तो हमने दूसरे मतलब इस तरह रूप में भी हमने लिखा था, अब आपको लिखना है समुच्चय निर्माण रूप में। मतलब फ्रेंड्स देखिए यहाँ पर क्या करना है, अभी आपने अंतराल रूप में अभी देखा ना आपको अंतराल रूप में कैसे, अब ये देखिए अंतराल रूप में दिए गए हैं, अब इसको आपको लिखना है समुच्चय निर्माण रूप में। आप डरिए मत, आपको सारी चीजें आपको बताने वाले हैं वीडियो में। तो देखिए फ्रेंड्स पहला हम देखते हैं, ये ब्रैकेट में ही है दोनों। अभी मैंने आपको क्या बताया था कि ब्रैकेट में ही रहेगा तो ये यहाँ पर लेस देन लगेगा, अगर ये छोटा वाला ब्रैकेट रहेगा, बड़ा वाला ब्रैकेट रहेगा तो लेस देन और इक्वल टू। तो देखिए फ्रेंड्स सबसे पहले आपको एक चीज आपको कॉमन रखना है, क्या रखना है, देखिए आप ऐसे मझिलका ब्रैकेट बनाइएगा, यक्स कॉलन एक्स, फिर आप यहाँ पर करेंगे बिलोंग्स आर, इतना आप कॉमा रखेंगे। फिर आप देखिए कॉमा एक लगाएंगे। इतना आपको सबको सब में रखना है, तो आप इतना रट लीजिए, फिर याद कर लीजिए, आपका जैसा ही मन करे आप इसको कर लीजिए। उसके बाद आप क्या करेंगे, यहाँ पर आप लिखेंगे जो पहला वाला चीज है माइनस तीन है तो माइनस तीन लिखेंगे। इधर माइनस तीन के पहले अगर छोटा ब्रैकेट है तब तो आप ये वाले चिन्ह लगाएंगे, लगा दिए। उसके बाद आप यक्स लिख देंगे, यक्स लिख दिए। उसके बाद देखिए फिर फ्रेंड्स जो सेकंड है इसमें उसको आप लिख देंगे। जैसे यहाँ पर जीरो है तो हमने जीरो लिख दिया। फिर इसके बाद देखेंगे कौन सा ब्रैकेट है, इसके बाद जो ही ब्रैकेट है उसी हिसाब से आप इसको लिख देंगे। तो देखिए फ्रेंड्स ऐसे अभी आपको जीरो नहीं लिखा, सॉरी फ्रेंड्स, यहाँ पर जरा ऐसे कर देंगे, इसके पहले ही ब्रैकेट के पहले ही इसको आप लगा देंगे। यहाँ पर मैं इसके ब्रैकेट से बंद कर देंगे। फ्रेंड्स मैं जान रहा हूँ कि अभी आपको समझ में नहीं आ रहा होगा, आप दो तीन सवाल और करिए तब आपको समझ में आएगा। तो देखिए सेकंड है, यहाँ पर क्या है बड़ा ब्रैकेट, फिर है छह कॉमा करके है बारह, फिर ब्रैकेट बंद है। अब यहाँ पर आपको ध्यान देने वाली बात है कि अभी तक आपने छोटे ब्रैकेट इसमें देखे, अब जो आई है सवाल इसमें आपको बड़ा ब्रैकेट देखना है। तो बड़ा ब्रैकेट कैसे करेंगे उसको भी हम आपको वीडियो में बता रहे हैं, तो देखते रहिए वीडियो को पूरा। और अच्छी लग रही है फ्रेंड्स वीडियो तब आप भी आप वीडियो को लाइक करिएगा, वरना आप डिसलाइक कर सकते हैं। वैसे मुझे पता है आपको वीडियो अच्छी लग रही होगी। तो देखिए फ्रेंड्स यहाँ पर ब्रैकेट है, तब देखिए बड़ा ब्रैकेट है, मैंने आपको क्या बताया, इसको अभी आप ध्यान मत दीजिए। अभी आपने इतना रटा है या फिर याद किया है, समझा है, आपने जो भी किया है आपको यहीं पर लिख लेना है। तो हम लिख देंगे x colon x belongs R, फिर आप कॉमा लगाएंगे। उसके बाद फ्रेंड्स देखिए यहाँ पर पहला जो अंक है इसको आप उतारेंगे, छह है पहला अंक तो हमने छह उतारा, उतार लिया, छह उतार लिया। उसके बाद देखिए यहाँ पर ब्रैकेट कौन सा है, जो भी यहाँ पर ब्रैकेट हो बड़ा ब्रैकेट है इसलिए हम ये वाला चिन्ह लगाएंगे। अभी आपको बताया ना छोटे ब्रैकेट के लिए ये वाला चिन्ह, बड़े ब्रैकेट के लिए ये, ये वाला चिन्ह। उसके बाद फिर हम यहाँ पर एक्स लिख देंगे, एक्स लिख दिया। उसके बाद हम इधर वाला ब्रैकेट देखेंगे कौन सा इधर वाला है बड़ा ब्रैकेट, तब फिर हम यही चिन्ह लगाएंगे। फिर देखिए यहाँ पर बारह है तो हम यहाँ पर बारह लिख देंगे और मझिल के ब्रैकेट से ही इसको बंद कर देंगे। आपको समझ में आ रहा है? बिल्कुल आएगा अब आपको समझ में। देखिए फ्रेंड्स यहाँ थर्ड क्वेश्चन हम देखते हैं। थर्ड क्वेश्चन है यहाँ पर देखिए अब ये थोड़ा अलग क्वेश्चन आ गया है। एक ब्रैकेट है यहाँ पर, मतलब छोटा ब्रैकेट है, यहाँ पर बड़ा ब्रैकेट है। तब आप कैसे हल करेंगे, कोई चिंता नहीं करना आपको, ऐसे ही पहले इसको उतारिए जो मैंने आपको बताया था, आपने जो याद किया था, रटा था, समझा था, जो भी किया था आपने, आप ऐसे इसको उतार लीजिए। उसके बाद देखिए फ्रेंड्स यहाँ बिलोंग्स कीजिए, आर कीजिए, इतना इतना आपको यार एकदम दिमाग में बैठा लीजिए, इतना तो आपको करना ही करना पड़ेगा। इतना आपने किया। उसके बाद आप यहाँ पर देखेंगे कि कौन सा अंक है, छह है तो हमने छह लिखा। उसके बाद हम देखेंगे इसके छह के पहले, मतलब पहले अंक के पहले कौन सा ब्रैकेट है, छोटा ब्रैकेट है इसलिए हम ये वाला चिन्ह लगाएंगे। उसके बाद हम देखेंगे यहाँ पर, सॉरी हम देखेंगे नहीं, यहाँ पर हम लिखेंगे यक्स लिखेंगे। उसके बाद देखिए बारह के बाद क्या है, बारह के बाद बड़ा ब्रैकेट है इसलिए हम ये वाला चिन्ह लगाएंगे। उसके बाद हम करेंगे यहाँ पर बारह लिख देंगे। उसके बाद हम इसको ऐसे बंद कर देंगे।
ये हो गया फ्रेंड्स समुच्चय निर्माण भी अभी फोर्थ है। अब फोर्थ आपको जरा जल्दी करके बता रहा हूं ताकि आप मतलब ये सभी तो आप समझ गए हो, आप आप जान पाए कि कैसे जल्दी हो सकता है। जैसे सबसे पहले मेरे को ये लिखना है यक्स यक्स बिलोंग्स आर, फिर उसके बाद हम लिख देंगे यहाँ पर तेईस माइनस कर दिए यहाँ पर ऐसे, फिर यक्स, फिर यहाँ पर फिर पांच। अब इसको आप ऐसे बंद कर दीजिए, यहाँ पर आप इसको ब्रेकेट बना लीजिएगा। देखिए हमने कैसे किया, यक्स फिर है कॉलन एक्स बिलोंग्स आर, फिर कॉमा लगाए माइनस तेईस, पहले माइनस तेईस लिखे, उसके बाद हम देखिए इधर ब्रेकेट कौन सा, इधर ब्रेकेट है बड़ा ब्रेकेट, इसलिए हम ये वाला चिन्ह लगाए। उसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर हमने यक्स लिखा, उसके बाद फिर यहाँ पर पांच के बाद देखिए हमने बड़ा ब्रेकेट था इसलिए हमने ऐसे का चिन्ह लगाया। उसके बाद लेस देन इक्वल टू इसको बोलते हैं। उसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर पांच था तो पांच लिखा। उसके बाद इसको जरा हम अच्छे से बढ़ा देते हैं, नहीं तभी आप समझ नहीं पाएंगे। हो गया, यहाँ पर ये पांच है, इसको आप ध्यान में रखिएगा। तो फ्रेंड्स देखिए आपका प्रश्न संख्या सात भी आपको समझ में आ गया होगा। अब देखिए फ्रेंड्स, अब आपको बताएंगे प्रश्न संख्या आठ और प्रश्न संख्या नौ। जी हाँ दोस्तों, ये आपको एक नेक्स्ट वीडियो में मिलेगा, आप उसको भी जाकर वॉच कर लीजिएगा। आप प्ले लिस्ट में जाइए, आपको सारी वीडियोज मिल जाएंगी। जब आप जाएंगे चैनल पर तो प्ले लिस्ट होगा, उस पर क्लास इलेवंथ की आप प्ले लिस्ट में जाइए, जो भी मैंने पढ़ाया है क्लास इलेवंथ का सारी चीजें मैं उसी प्ले लिस्ट में ऐड कर रहा हूँ, तो वहां पर जाकर आप देख सकते हैं। बाकी यार वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर दें, चैनल को आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल के आइकन को प्रेस कर दें, क्योंकि आपको पता है इस चैनल पर डेली नए नए वीडियोज मिलती रहती हैं।